Uttar Pradesh व Delhi से एक बड़े हादसे की खबर सामने आई है। Uttar Pradesh में आज सुबह एक भीषण हादसा हो गया, जिसमें दो लोगों को जान गंवानी पड़ी। नमस्कार, मैं हिना श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं Pragati media. Agra Lucknow express वे पर शनिवार की सुबह स्लीपर बस और ट्रक में एक खतरनाक Acciedent हो गया। हादसे में बस के ड्राइवर और हेल्पर की मौके पर ही मौत हो गई। बस में सत्तर सवारियां थीं, जिसमें आगे बैठे बारह लोग गंभीर रूप से जख्मी हो गए। घायलों को मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया है। यह हादसा कन्नौज जिले के तालग्राम थाना के पास हुआ। वहीं राजधानी Delhi में शनिवार को भीषण आग लगने का मामला सामने आया है। यहाँ इंद्रलोक के शहजादा बाग इलाके में स्थित एक प्लास्टिक फैक्ट्री में आग लगने के हड़कंप मच गया। जानकारी के बाद मौके पर तत्काल दमकल की नौ गाड़ियां पहुंच गईं और आग पर काबू पाने में जुट गई। बहुमंजिला इमारत में आग लगने से पूरे क्षेत्र में अफरा तफरी मची गई। मामला Delhi के इंद्रलोक के शहजादा बाग इलाके का है। यहाँ आज सुबह एक बहुमंजिला प्लास्टिक फैक्ट्री में अचानक आग लग गई। पूरे इलाके में आग की लपटें से उठा धुआं नजर आने लगा। तत्काल मामले की सूचना पुलिस और दमकल विभाग को दे दी गई। आग लगने की सूचना मिलते ही दमकल विभाग की नौ गाड़ियां मौके पर पहुंच गई। मौजूद दमकल कर्मी आग बुझाने में जुटे हुए हैं। धन्यवाद। खबरों में बने रहने के लिए pragati media को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।